हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप सभी लोग एकदम अच्छे होंगे और एग्जामिनेशन का अच्छी तरीके से तैयारी कर रहे होंगे, क्योंकि आप सभी लोगों का एग्जामिनेशन बहुत ही करीब आ गया है। तो चलिए हम लोग बी Pharmacy सिक्स सेमेस्टर वालों का Herbal drug technology का यूनिट फोर चल रहा था। यूनिट फोर में हम लोगों ने ड्रग का इवेल्युएशन किस तरीके से करते हैं, कैसे कैसे क्या मेथड होता है, क्या क्या इसमें हम लोग को स्टडी करना है, एकदम अच्छे तरीके से इसको पढ़ के हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। अब इसमें दो टॉपिक केवल और बचे हुए हैं, दो चैप्टर, जो कि हमारे लिए सबसे पहला क्या है, patenting and regulatory requirement of natural product, और दूसरा है रेगुलेटरी इशूज। इनके बारे में आज के लेक्चर में पढ़ करके एकदम अच्छी तरीके से टोटल कंप्लीट कर देना है और बहुत जल्द आप लोगों को अपने टेलीग्राम ग्रुप में तुरंत इसका नोट्स पीडीएफ शेयर कर दूंगा। तो आप सभी लोग एक काम जरूर करना, हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाना, जहां पे आप लोग को एकदम फ्रीली नोट्स मिलता है। तो सीधा सीधा ज्वाइन करके आप लोग वहां से जा करके नोट्स को कलेक्ट कर लेना। लेकिन एक बार ज़रूर इस लेक्चर को देखना, क्योंकि एक बार इस लेक्चर को देख लेंगे आप लोग तो एकदम अच्छे तरीके से आसान लैंग्वेज में ये टोटल आप लोग को समझ में आ जाएगा। बस लेक्चर देख लेंगे तो ही समझ में आएगा। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग patenting का मतलब समझेंगे कि patenting या फिर पेटेंट क्या होता है। इसको पहले यहाँ पे समझिए, patenting का मतलब क्या होता है, पेटेंट का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हमने कोई दवा बनाया, दवा नहीं हमने कोई जड़ी बूटियां बनाई, क्योंकि हम लोग Herbal drug technology में पढ़ रहे हैं तो हम लोग को जड़ी बूटियां के बारे में पढ़ना है। तो मान लीजिए हम लोगों ने बहुत ही रिसर्च किया, दिन रात मेहनत करके एकदम उसके तरीके से मतलब उसका टेस्टिंग किया कि वो कैसा है कैसा नहीं है, टेस्टिंग किया जाता है मेडिसिन के बारे में, उसके बारे में खोज किया जाता है कि क्या क्या डाल के कैसे क्या बनाना है। अब उन सभी के द्वारा टेस्टिंग किया, फिर खोज किया, उसके बाद हम लोगों ने मान लीजिए डिजीज एक चल रहा है, कौन सा वायरस चल रहा है इस समय, कोरोना वायरस, कोरोना वायरस चल रहा है मान लीजिए, तो अभी इनका कोई दवा नहीं बना, ठीक, समझिए टॉपिक आप लोग को एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ कि कोरोना वायरस चल रहा है, मान लीजिए इसका कोई दवा बना नहीं है, तो हम लोगों ने मिल करके मान लीजिए हमने, हम यहाँ पे Ankit chaturvedi हैं, ठीक, ए एन के I T, ठीक, Ankit chaturvedi, तो हमने क्या किया, हमने इस ड्रग के बारे में एक बहुत ज़्यादा नॉलेज लिया और इसके बारे में पूरा का पूरा रिसर्च किया, दिन रात मेहनत करके एक यहाँ पे दवा कोई बना दिया। अब इस दवा का ओनर कौन हुआ, इस दवा का ओनर हम होंगे, क्योंकि हमने इसके बारे में खोज किया है। और यदि ये अच्छे तरीके से सक्सेस हो गया है, तब ये जो दवा है जो मैंने बनाया है कोरोना वायरस, अब इस दवा को केवल हम ही पूरे विश्व में बेच सकते हैं, हमारे अलावा कोई दूसरा आदमी इस दवा को नहीं बेच सकता है, ना ही इसको बना सकता है। तो यही होता है, क्या होता है पेटेंट, patenting यही होता है। और इसका भी एक निश्चित अवधि होता है, patenting का भी एक निश्चित अवधि होता है। निश्चित अवधि क्या होता है, मतलब कि जितना हम लोगों ने खर्चा लगाया इस दवा को बनाने के लिए, जितना ज़्यादा खर्चा लगाया है कि किस तरीके से बनाना है, कितना टेस्टिंग करना है, कितना ज़्यादा हमने मेहनत किया है इसके बनाने के चक्कर में, उसी हिसाब से हमने अपने दवा का एक बनाएंगे मूल्य कि इस दवा का मूल्य मान लीजिए दो सौ रुपये है, नहीं तो तीन सौ रुपये कर देंगे या फिर पाँच सौ रुपये कर देंगे। उसी हिसाब से इस दवा के हिसाब से जितना खर्चा लगा है उसी हिसाब से इस दवा का हम लोग एक बनाएंगे मूल्य, ठीक। और मूल्य कौन बनाएगा? इसका जो मालिक रहेगा वही इसका मूल्य बनाएगा और वही इसका सेट करेगा कि इतने रुपए में ये दवा मिलेगा, जिससे उसको प्रॉफिट भी हो जाए और जितना खर्चा किया है वो भी उसको मिल जाए एक निश्चित अवधि में। Patenting का भी एक वैलिडिटी होता है, जिसके बारे में अभी तुरंत आप लोग को बताएंगे कि इसका patenting का अवधि कितना होता है, इसका वैलिडिटी कितना होता है। अभी बस आप लोग को ये समझना है कि patenting क्या होता है। और यदि आपने मान लीजिए बहुत ज़्यादा रुपया खर्च कर दिया है इसको बनाने के चक्कर में, और जितना patenting की वैलिडिटी होता है, जितना इसका अवधि होता है कि इतने दिन तक आप इसको अपने हिसाब से बेच सकते हैं पूरे विश्व में, अगर उतने दिन के अंदर आपने इसमें प्रॉफिट नहीं कर पाया जितना खर्चा किया था उस हिसाब से आपको प्रॉफिट अगर नहीं मिल पाया है, तो आप सीधा सीधा हाई कोर्ट में जा कर के केस फाइल करके अपने patenting की वैलिडिटी को क्या कर सकते हैं, इंक्रीज करा सकते हैं, मतलब कुछ ईयर के लिए उसको बढ़वा सकते हैं, जिससे कि आपका कुछ प्रॉफिट हो जाए। अब I hope आप लोग को patenting का मतलब समझ में आ गया है कि patenting क्या होता है। Patenting का मतलब होता है हमने किसी ड्रग के बारे में रिसर्च किया, उसके बारे में रिसर्च करके टेस्टिंग किया, दिन रात मेहनत करके बनाया, और उसका तब जब ये ड्रग हमारा बन गया तो इसको पूरे विश्व में केवल हम ही इसको बेच सकते हैं। और इसको बनाने के लिए और भी किसी एक दो इंडस्ट्री में, जैसे किसी किसी इंडस्ट्री में हम इसको बनवा सकते हैं, लेकिन इनको बताएंगे हम कि जैसे इनको हो गया तो इनका हम बताएंगे कि इस तरीके से इसको बनाया है, जिससे कि दूसरे लोग इसका गलत इस्तेमाल ना कर पाएँ कि इसी नाम से गलत तरीके से इसको बना करके बेचें, ठीक। तो इस पर आप लोग कॉपीराइट क्लेम भी कर सकते हैं कि हमारे दवाओं के दूसरे नाम से ये बेच रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, वैसे कर रहे हैं, तो ये आप लोग कर सकते हैं। लेकिन इसको बनाने के लिए किसी को बता करके दूसरे से भी बनवा सकते हैं कि इसको इस तरीके से बनाया जाता है, जिससे ये भी इस तरीके से बनाए और आपको कुछ प्रॉफिट दे। तो I hope थोड़ा बहुत आप लोग का यहाँ पे कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग आते हैं अपने मेन टॉपिक पे, इसको किस तरीके से लिखना है और patenting का वैलिडिटी कितना होता है, सब कुछ आसान तरीके से जानते हुए चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे कुछ लिख दिया हूँ कि patenting का मतलब क्या होता है, व्हाट इज पेटेंट. तो patent is a grant of certificate, ये ग्रांट का सर्टिफिकेट होते हैं जो कि which is given by the state या फिर हाई नेशनल अथॉरिटी के द्वारा क्या किया जाता है, दिया जाता है। For discovery a new thing, कोई भी न्यू प्रोडक्ट जो डिस्कवरी किया गया है उसके लिए ये अथॉरिटी दिया जाता है। And giving the rate of to make the use exercise and intention for a limit period. इसका कुछ लिमिट पीरियड होता है कि इतने टाइम तक आपको ये सर्टिफिकेट दिया जा रहा है, आप लोग इसको अच्छे तरीके से जितना आपने इस पे खर्चा किया है उससे ज़्यादा अच्छी तरीके से इसमें आप प्रॉफिट अपना निकाल सकें।
जिससे आप लोग अपने हिसाब से उसका रेंज लगाएंगे, कितने रुपए में हम इसको बेचेंगे, उसी हिसाब से जितना आपको मन कहेगा, जितना उसका लगभग में लिमिट रहेगा। ये नहीं कि बहुत ज़्यादा ही लगा दें, अपने हिसाब से वो लगाते हैं और उसी हिसाब से बेचते हैं, जिससे उनका प्रॉफिट भी निकल जाए और लोगों का नुकसान भी ना हो। अब यहाँ पर समझते हैं कि ये क्या होता है। An exclusive absolute right granted the owner inventor. Inventor का मतलब क्या होता है? बेचना। आप invention to the create, utilise, produce and marketing में बेचा जाता है। Invention is term as a patent. ठीक, इसके बारे में ये भी दो लाइन में दिया गया। अगर ये आसान लगे तो ये भी लिख सकते हैं। Such as right awarded by a country of a limited period presuming that the invention fulfil condition of specific law. ठीक, दो तीन पॉइंट और दिए गए हैं। अब जो मैंने बताया कि patenting का एक वैलिडिटी होता है, तो क्या होता है इसका validity for all type of product. जैसे किसी भी टाइप के आप प्रोडक्ट बनाए हैं तो उसका एक वैलिडिटी होता है, जिसके आप ओनर हैं, ओनर तो हैं लेकिन उसका एक वैलिडिटी होता है कि इतने दिन के अंदर आप लोग को कर देना है कि अपना प्रॉफिट निकाल लेना है। नहीं निकल रहा है तो आप लोग हाई कोर्ट में जा कर के केस करके और आप लोग अपने वैलिडिटी को इंक्रीज करा सकते हैं। ठीक, तो यहाँ पे इसके ईयर दिए गए हैं, वैलिडिटी ईयर। ठीक, from the date of which is patent application is filed. IPR क्या होते हैं? आईपीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? Intellectual properties right. अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि जैसे हमने कोई पेटेंट बनाया है, पेटेंट का मतलब क्या होता है, जैसे हमने कोई न्यू ड्रग बनाया है, ठीक, और आपने उसको बना करके मार्केट में सप्लाई करना शुरू कर दिए और आपका देख के कोई दूसरा वही चीज़ आपका ही लेकर के बनाने लगे और बनाने लगे, उसके ऊपर कोई अपना दूसरा पैक लगा दे तो आपको पता चलेगा किसी के द्वारा, नहीं तो आपका ही मटेरियल कोई दूसरा आदमी लेकर के बेचने लगे तो उसके ऊपर लग जाता है कॉपीराइट। अब कॉपीराइट क्या होता है? कॉपीराइट का मतलब क्या होता है? कॉपीराइट क्या होता है? जैसे मान लीजिए अभी आप लोग को अपने तरीके से, आपके तरीके से बताता हूँ। जैसे कि यूट्यूब पर आप आते हैं, यूट्यूब पे कोई नया गाना आ गया, ठीक, यूट्यूब पे कोई न्यू सॉन्ग आ गया अगर, तो आपने उसको डाउनलोड किया और डाउनलोड करके फिर आपने उसको अपने चैनल पर पोस्ट कर दिया। अब आपने उसको अपने चैनल पर पोस्ट किया तो देखते हैं कभी-कभी सीधा-सीधा वीडियो ही डिलीट हो जाएगा, नहीं तो जा कर के अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करिएगा, वहाँ पे सीधा-सीधा लग जाएगा कॉपीराइट क्लेम और आपका चैनल भी डिलीट हो सकता है। ठीक, तो वही होता है कॉपीराइट, मतलब दूसरे का सामान चुरा करके और अपने सप्लाई करना। ठीक, तो यही काम होता है। तो क्या होता है ये? ये होता है कॉपीराइट और यही कॉपीराइट क्लेम लग जाता है। बट यदि आप खुद ही उसको अथॉरिटी देते हैं, जैसे कि मान लीजिए कोई सॉन्ग आया और उसने आपको खुद अथॉरिटी दिया कि ये हमारा सॉन्ग अपने चैनल पर आप पोस्ट कर सकते हैं। जैसे कोई ये दवा बनाया patenting वाला न्यू ड्रग और उसने बोला इसको कि ये दवा आप बना करके सप्लाई कर सकते हैं, बट अंदर ही अंदर बात होगी कि हमें भी कुछ आप लोग परसेंट प्रॉफिट दीजिएगा। ठीक, और ऐसे ही नहीं कह देंगे कि आप बनाइए, उसको वो बताएंगे कि इसको किस तरीके से बनाना है, कैसे कैसे क्या करना है। तो जिससे वो आसान तरीके से उसको बता देंगे तो वो आसान तरीके से बना लेगा, तो उसमें कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं लगेगा। तब उसमें कॉपीराइट क्लेम नहीं लगेगा क्योंकि उसने उसको अथॉरिटी दिया है कि आप इसको बना सकते हैं, ठीक। तो अब उसमें कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं लगेगा, जिससे दूसरे लोग अगर मान लीजिए वो अथॉरिटी नहीं दे रहा है तो दूसरे लोग लगेंगे उसको गलत तरीके से बना बना करके बेचने की, उसी कैटेगरी का ये है, ठीक। तो ये काम ना हो पाए इसीलिए उनको वे अथॉरिटी कभी-कभी दे देते हैं, जिससे उस पर कॉपीराइट भी नहीं लगता है और उसको भी प्रॉफिट कुछ परसेंट का दे देते होंगे और ये आराम तरीके से बनता जाता है। तो ये हमारा मेथड होता है इंटे-, intellectual properties right. I hope आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। अब कैसे लिखेंगे intellectual properties right refer to general assessment of properties right through a patient patent, copyright and trademark, and this properties right holder exercise monopoly use items for the specific period. Intellectual properties protection as a simple declaration ownership of partially product assess, ठीक। And it is most countries of four primary types intellectual properties I that can legally produce patent, trademark, copyright, trade secret, ठीक। ये सब कुछ क्लेम लग जाते हैं जो कि बिना अथॉरिटी के अगर कोई बनाता है। तो इनके बारे में दो चार लाइन दिए गए हैं, आसान तरीके से वीडियो को रोक करके आप लोग इसको पढ़ सकते हैं। Patenting का वैलिडिटी कितना होता है जो कि यहाँ पे दिए गए हैं, इसको आप लोग जरूर अच्छी तरीके से तैयार कर लेना, ठीक। ये वैलिडिटी इतना होता है, अगर इसमें इसके बाद भी आप लोग इसको क्या कर सकते हैं, अगर इसमें भी आपका कुछ नहीं होता है तो आप लोग हाई कोर्ट में केस फाइल करके आप लोग इसको रिन्यूअल करवा सकते हैं बीस ईयर में, ठीक। तो I hope आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे बात करते हैं। इसमें हमारा नेक्स्ट टॉपिक है patenting aspect of natural product. इसमें हम लोग को दो प्रोडक्ट के बारे में पढ़ना है, एक हमारा है पेटेंटेबल नेचुरल प्रोडक्ट और दूसरा है नॉन पेटेंटेबल नेचुरल प्रोडक्ट, ठीक। जिसमें हमारा सबसे पहले में क्या आता है, there are following list of the natural product which can be patentable. तो क्या होता है, novel isolation process of natural product from the surrounding, example an Indian patent process of isolation adhesion from a seed neem plant. मतलब क्या हुआ इसका, इसका मतलब हुआ कि नेचुरली प्रोडक्ट के द्वारा जो चीज़ हमारा बनाया जाता है वो हमारा होता है पेटेंटेबल नेचुरल प्रोडक्ट होता है। और नॉन पेटेंटेबल नेचुरल प्रोडक्ट में हमारा क्या आता है, जैसे उसमें हमारे केमिकल सिंथेसिस के द्वारा जो बनाया जाता है, the product made by the chemical synthesis, वो हमारा होता है नॉन पेटेंटेबल। क्या होता है, नॉन पेटेंटेबल नेचुरल प्रोडक्ट होते हैं। और इसके बारे में दो तीन पॉइंट यहाँ पे भी दिए गए हैं, इसको अगर आप लोग लिखना चाहते हैं तो ये भी लिख लेना। तीन चार पॉइंट दिए गए हैं, पहला पॉइंट यहाँ पे दिया गया है, दूसरा, तीसरा, चौथा, ठीक। ये हमारा हो गया पेटेंटेबल नेचुरल प्रोडक्ट। और इसमें हमारा दूसरा क्या है, दूसरा हमारा है नॉन पेटेंटेबल नेचुरल प्रोडक्ट। इसमें हमारा क्या आता है, इसमें हमारा देखिए यहाँ पे चार पॉइंट लिख दिया हूँ। सबसे पहला the product made by the केमिकल सिंथेसिस, वह प्रोडक्ट जो हमारा केमिकल सिंथेसिस के द्वारा बनाया जाता है। दो तीन पॉइंट यहाँ पे भी दिए गए हैं और कुछ पॉइंट इसके यहाँ पे भी दिए गए हैं, इसको आप लोग जरूर लिख लेना। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं थोड़े से इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में कि ये क्या होता है हमारा प्रोसीडर फॉर ऑब्टेनिंग पेटेंट। इसका प्रोसीजर ऑब्टेन करने कैसे किया जाता है इसको ऑब्टेन पेटेंट का, जैसे आपने सब कुछ बना करके रेडी कर लिया, अब इसको कैसे प्रोसीड करेंगे, कैसे ऑब्टेन करेंगे, तो इसके लिए हमें कुछ फॉलोइंग स्टेप दिए गए हैं। जैसे कि हम लोग को सबसे पहले अपने पेटेंट एप्लीकेशन को क्या किया जाता है, फिलिंग किया जाता है। अब फिल करने में क्या किया जाता है, पहले टाइटल लिखा जाता है, हमारा नाम क्या है, हमारा एड्रेस क्या है, हमारा नेशनली आप इन्वेंटर क्या है, फिर स्पेसिफिकेशन क्या है, उसके बारे में क्या-क्या लिखना चाहते हैं आप लोग, इसका क्लेम क्या है, मतलब इसके बारे में क्या-क्या लिखना चाहते हैं, इसका बेनिफिट क्या है, इसका आगे चल के साइड इफेक्ट नहीं ना है, इसका स्कोप क्या है, ठीक। इतना कुछ आप लोगों को लिखना पड़ता है filling and application for patent के लिए। उसके बाद दूसरा फिर स्टेप हमारा आता है एग्जामिनेशन ऑफ एप्लीकेशन का, जिसमें हमारा ये ऑफिस में जाता है, पेटेंट ऑफिस एग्जाम्स में, ठीक। इसमें क्या होता है, patent application will receipt unuseful है, नेचुरल आप claim whether the patent has been filed errors, मतलब ये यूजफुल है कि नहीं यूजफुल है, कैसा है कैसा नहीं है, इसके बारे में सब कुछ देखा जाता है। फिर उसके बाद तीन मंथ के बाद ये डिसाइड किया जाता है कि ये कैसा है, किसमें दिखा जाता है, ऑप्शन क्लेम फॉर पेटेंट में। ये क्या होता है, थ्री मंथ टाइम दिया जाता है for any application before granting and sealing of patent, मतलब इसके बारे में पूरा देखा जाता है कि ये सही है कि नहीं, इसको मार्केट में लाया जा सकता है कि नहीं, ये किस तरीके से है, क्या है क्या नहीं है, इसके लिए तीन मंथ का टाइम दिया जाता है, ठीक। उसके बाद तब हमारा लास्ट आता है ग्रेंटिंग एंड पेटेंटिंग सीलिंग। इसमें क्या होता है, in case no option clearly certification of all opposition by the application the patent is granted by the patent office published of official gazette and patient can be kept alive by the paying annual fees with in rate which increase age of the patient, ठीक। तो ये लास्ट में एकदम क्लियर हो जाता है कि ये मतलब सही है, आप लोग इसको कर सकते हैं, इसके बारे में सब कुछ सर्टिफाई हो गया है, ठीक। ये कुछ प्रोसेस होते हैं, प्रोसीडर होते हैं पेटेंट ऑब्टेनिंग के। इनके एडवांटेज भी कुछ पॉइंट होते हैं। क्या होते हैं एडवांटेज? एडवांटेज आसान तरीके से दिए गए हैं, इसको आप लोग पढ़ सकते हैं। A patent give a right to stop offer copywriting, manufacturing, selling, importing invention without a permission of inventor. मतलब आप लोग इसको बना सकते हैं, लेकिन वैसे नहीं बना सकते हैं, बिना परमिशन के आप लोग इसको नहीं बना सकते हैं। इसमें कॉपीराइट लग सकता है, कॉपी नहीं करना है। अगर आप लोग को कोई कह रहा है, अथॉरिटी दे रहा है, आप लोग इसको कॉपी करके बनाइए, तब आप लोग इसको बना सकते हैं। A protection is provided predetermined period keeping the competitor at bay. The inventor has authority to license invention to other the use or sale, ठीक।
अब इसमें कुछ ऐसे टॉपिक्स इंक्लूड हैं जो कि दो नंबर के क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि हमारा फार्मर राइट आ गया, ब्रीडर राइट आ गया, बायोप्रोस्पेक्टिंग आ गया। ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बारे में चलिए थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो अब फार्मर राइट का मतलब क्या होता है? जैसे कि मान लीजिए फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में सबको एक अथॉरिटी मिल गया है, सबको एक अधिकार मिल गया है कि आप किसी भी चीज़ का रिसर्च करके आप उसका ओनर बन सकते हैं, आप लोग उसको आप लोग आसान तरीके से बना करके मार्केट में सप्लाई कर सकते हैं, उसको अच्छे तरीके से बना करके, न्यू न्यू तरीके से बना करके। उसी तरीके से किसानों को भी अधिकार दिया गया है कि आप अच्छे से अच्छे तरीके से चीज़ों का उपज कराएं। जैसे किसी भी चीज़ को मतलब बहुत सारे ब्रीडर आ गए हैं, तो जितने भी अच्छे तरीके के चीज़ आप बना सकते हैं। जैसे मार्केट में फल देखते हैं कितने अच्छे अच्छे आ गए हैं, कितने अच्छे अच्छे हो गए हैं, मतलब छोटे छोटे पे ही अच्छे तरीके से फलने लगते हैं, सब्जियां अच्छी अच्छी आ गई हैं। तो मतलब किसान का भी एक अधिकार मिल गया है, उनको भी एक अथॉरिटी मिल गया है कि किसी भी तरीके से आप अच्छे तरीके का चीज़ को बो सकते हैं, बो सकते हैं अपने हिसाब से, जो अच्छा लगे वो आप कर सकते हैं। तो ये हमारा होता है फार्मर राइट। ठीक, इनके ऊपर कोई बाउंडेशन नहीं है कि आप ये काम नहीं सकते हैं। जितना अच्छा काम आप लोग कर सकते हैं वो करिए, जितने अच्छे आप लोग फसल के चीज़ों के लिए कर सकते हैं वो करिए। अब इनके बारे में बहुत सारे पॉइंट दिए गए हैं, वीडियो को रोक करके पढ़ना चाहते हैं आप तो पढ़ सकते हैं, वैसे नोट्स तो मैं प्रोवाइड कर ही दूंगा। दूसरा पॉइंट हमारा आता है ब्रीडर राइट। ब्रीडर राइट क्या होता है? प्लांट ब्रीडर राइट को पीबीआर भी कहते हैं, is also known as plant variety right. क्या कहते हैं इसे? प्लांट ब्रीडर राइट को प्लांट वेराइटी राइट भी कहते हैं, जिसको पीबीआर कहते हैं। अब ये क्या होता है? आप लोगों ने गांव में रहते हैं या फिर कहीं पे भी रहते हैं तो आप लोगों ने सुना होगा कोई आम का पेड़ हो गया और कहीं पे एक आम का पेड़ और है, आम का पेड़ छोटे पर ही लगता है फलने में बहुत ज़्यादा, तो लोग कहते हैं अरे ये बहुत ही अच्छे ब्रीड का पेड़ है। और यहीं पर कोई खा करके आम के वो जो होते हैं, जो क्या होते हैं उसके सीड होते हैं, उसको फेंक देते हैं जब, तो वो जब जमता है और बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है तब वो जा कर के फरना शुरू करता है। लेकिन ये पेड़ जो होता है अच्छे ब्रीड का होता है, छोटे पर ही ये क्या होता है फरने लगता है, फ्लावर हो गए उसको कट करके अच्छे ब्रीड का बनाया जाता है, तो वो क्या होने लगते हैं अच्छे तरीके से फ्लावर उसको तुरंत फरने लगते हैं, उसमें निकलने लगते हैं फ्लावर। तो यहाँ पे देखिए सिंपली लिखा गया है cut flower fruit and foliage. ठीक, तो न्यू न्यू वेराइटी के आ गए हैं, सब कुछ अच्छे अच्छे ब्रीड के आ गए हैं। तो यही हमारा होता है ब्रीडर, जो कि लोग वो कहते भी हैं, आप लोग सुने भी होंगे कि ये प्लांट अच्छे ब्रीड का है, इसीलिए इतने जल्दी विकास कर रहा है और अच्छे तरीके से ये फर रहे हैं।
अब नेक्स्ट हमारा है बायोप्रोस्पेक्टिंग क्या होता है, ये क्या होता है, bioprospecting is a process of discovery of commercialisation of new product base होता है बायोलॉजिकल रिसोर्स पर, इसे हम लोग यही कहते हैं। इसके बारे में दो चार पॉइंट दिए गए हैं। ये जो होता है रिसोर्स या फिर कंपाउंड होता है can be important for useful in any field. ये किसी भी फील्ड में, सभी फील्ड में क्या होते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं, इंक्लूड होता है फार्मास्यूटिकल में, एग्रीकल्चर में, बायोरिमेडिएशन में, नैनो टेक्नोलॉजी में, एवं अदर सब कुछ में, बहुत सारी चीज़ों में क्या होते हैं, इंक्लूड होते हैं, ठीक। And bioprospecting can be also defined as a systematic research for the development of new source of chemical compound, gene, microorganism, macroorganism and other valuable product from the nature, ठीक। तो इसके बारे में और भी दो चार पॉइंट दिए गए हैं, बहुत ही आसान तरीके से लिखे गए हैं, आप लोग इसको पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इसमें हमारा आता है बायोपायरेसी। बायोपायरेसी क्या होता है, मतलब इसका मतलब ये होता है किसी भी चीज़ की, जैसे कोई भी आदमी है उसका खोज किया है, ठीक, उसका patenting किया है, अब उसके प्रोडक्ट को आप ले लें और आप ले करके उसके जो पैक हैं उसके पैक को हटा करके अपने पैक को लगा करके करना शुरू कर दें, बिजनेस बिजनेस शुरू कर दें, उसी को हम लोग इलीगल बायोपायरेसी कहते हैं, जो कि क्या होता है हमारा बायोपायरेसी कहते हैं, जो कि क्या होता है हमारा इलीगल होते हैं। जैसे कि विदेश के लोग यहाँ पे आते हैं, जब यहाँ पे इंडिया में हमारे आते हैं तो यहाँ पर हल्दी का उपयोग बहुत ज़्यादा किया जाता था। हल्दी का उपयोग किया जाता था क्या अभी तक किया जाता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट हल्दी होते हैं। जैसे कि हमारे खाना बनाने में भी बहुत जगह पर हल्दी डाले जाते हैं। और टर्मरिक क्रीम आप लोग के बारे में सुने होंगे, टर्मरिक क्रीम के बारे में, उसमें भी ज़्यादातर यूज किए जाते हैं क्योंकि ये ब्यूटी प्रोडक्ट होते हैं। तो विदेश के लोग आकर के यहाँ से इनके बारे में जानकारी लिए और वहाँ पर उनके यहाँ पर ये सब यूज नहीं किए जाते थे, तो यहाँ से वो लोग गए वहाँ पर इसका उपज किए और इसको लगे वो लोग क्या करने, अच्छी तरीके से पैकिंग कर करके इसको क्या करने लगे, सेल करने लगे, इसका बिजनेस करने लगे, जो कि क्या है, इलीगल है। क्योंकि उन्होंने हमारे यहाँ से इसके बारे में पता किया और इसके बारे में खोज के बारे में उन्होंने नहीं कोई खोज किया, हमारे यहाँ से सब कुछ पता किया, उसको ले जा करके अपने वहाँ दूसरे तरीके से पैक करके उसको बेचने लगे, ठीक। तो बाद में अगर इसके बारे में पता चला कि यहाँ का ये तो इंडिया में आसान तरीके से बहुत पहले से ही इसके बारे में पता है और लोग इसका उपयोग कर रहे हैं, तो उनके ऊपर इलीगल कॉपीराइट क्लेम लग जाता है। तो इसमें केवल हल्दी का ही केस नहीं है, इसमें हमारे नीम के भी केस आ गए हैं, जो कि नीम के बारे में भी आप लोग जान ही रहे हैं कि हमारे यहाँ नीम का ज़्यादातर लोग यूज करते हैं और लगभग में गाँव में जा कर के देखें तो घर घर पे एक नीम का पौधा ज़रूर लगा रहता है, क्योंकि नीम का पौधा बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है।
तो हमने आपको दो केस के बारे में बताया है, जिसके बारे में यहाँ पे आसान तरीके से दिए गए हैं। एक हमारा स्टडी आप केस आप स्टडी आप नेम हो गए हैं, इसके बारे में दिए गए हैं। वीडियो को रोक करके अगर पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हैं। और दूसरा हमारा है केस ऑफ कुरकुमा, ठीक, जिसके बारे में यहाँ पे दिए गए हैं, जो कि मैंने आप लोग को यहाँ पे टर्मरिक के बारे में भी बताया है। और इसके बारे में क्या होता है, dyeing, cooking, ingredient, linctus, chemicals, medicinal purpose के द्वारा सभी के लिए ये हमारा यूज किए जाते हैं हल्दी, ठीक। इसके बारे में भी दो तीन पॉइंट दिए गए हैं, इसको आसान तरीके से अगर लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं, नहीं तो इसका पीडीएफ अपलोड कर दूंगा अपने टेलीग्राम ग्रुप में, वहाँ से आप लोग इसको कलेक्ट कर लेना। लेकिन नेक्स्ट एंड लास्ट पॉइंट हम लोग चलिए थोड़ा सा बात कर लेते हैं। इसमें एक चैप्टर हमारा और है जिसका नाम है रेगुलेटरी इशूज। तो ये रेगुलेटरी इशूज क्या होते हैं? Herbal drug regulation in India क्या होते हैं रेगुलेटरी इशूज? जैसे कि मान लीजिए फार्मास्यूटिकल की बात करें तो देश के अंदर जितना भी फार्मास्यूटिकल ड्रग हैं उसका रेगुलेशन करना, उस, उसमें कोई भी गलत काम ना हो, कोई भी गलत चीज़ ना बनाया जाए, ना ही उसमें कोई भी गलत चीज़ बेचा जाए, तो ये सब के बारे में जो होता है वो तो फार्मास्यूटिकल ड्रग के लिए हुआ। तो उसी तरह से अगर हर्ब के लिए रेगुलेटरी बनाया जाए कि herbal drug regulation in India, कि इसमें भी कोई गलत काम ना हो, ठीक, तो वही हमारा होता है रेगुलेटरी इशूज। रेगुलेशन होता है रूल एंड रेगुलेशन, कि इसका कोई नियम और कानून होता है। तो ये इसमें अगर कोई इशूज हो जाता है तो इसे हम लोग कहते हैं रेगुलेटरी इशूज। तो क्या होता है, सबसे पहला इसमें पॉइंट है herbal drug regulation in India. तो ये क्या होता है, इसमें हमारा ये होता है तीन आयुर्वेदिक सिद्धा यूनानी provision relating to the manufacturing and control of कौन करते हैं, आयुर्वेदिक सिद्धा और यूनानी, इसको शॉर्ट में बोलते हैं A S U. Drug has been prescribed in the drug and cosmetic act and this act describe formation of drug technical advisory board, इसको शॉर्ट में बोलते हैं D T A B, which consist of various nominated members of drug consultative committees, इसको शॉर्ट में बोलते हैं दोस्तों डी सी सी। ये फुल फॉर्म कभी-कभी एग्जामिनेशन में पूछ लेता है, इसलिए इसका जानना जरूरी है। अब इसमें दो चार पॉइंट दिए गए हैं, ये आप लोग जरूर पढ़ लेना। दी आयुर्वेदिक सिद्धा यूनानी of drug technical advisory board of, इसको A S U and D A T B कहते हैं, डी टी ए बी, ठीक। डी टी ए बी का मतलब क्या होता है, ड्रग टेक्निकल एडवर्सरी बोर्ड, ठीक। तो क्या होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट सेल करते हैं कंटिन्यूड आप a board by the notifying the official gazette, the board shall be advice करते हैं central as well as state government या ऑन टेक्निकल मैटर अराइंग, ठीक। इसमें कुछ कॉन्स्टिट्यूशन बोर्ड होते हैं, कौन कौन से होते हैं तो देखिए सबसे पहले हमारे होते हैं director of general health service होते हैं, जो कि हमारा ई एक्स ऑफिको हो गया। डायरेक्टर सॉरी ड्रग कंट्रोलर होते हैं, ई एक्स क्या होते हैं ऑफिस को। Director of central drug laboratories होते हैं, ठीक। एग्जाम्पल आप लोग देख लेना, one government analysis nominated by the central board होता है, one pharmacologist nominated by the central government होते हैं, उसके one Phytochemist nominated by the central government. ठीक, तो इसमें कुछ पॉइंट होते हैं, 10 से 12 पॉइंट होते हैं, ये आप लोग आराम से अगर पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हैं। ठीक, ये हमारा होता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द बोर्ड, 12 पॉइंट इसमें कुल होते हैं। ठीक, दूसरा हमारा होता है functioning of board. Functioning of board में भी देखिए आसान तरीके से दिए गए हैं, इसको भी पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। इसमें तीसरा हमारा होता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फंक्शनिंग, तो इसमें दो चार पॉइंट केवल दिए गए हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। रेगुलेटरी इशूज में ये होता है कि रूल रेगुलेशन देखा जाता है कि इनका रूल क्या है, इनका रेगुलेशन क्या है, कैसे कैसे होना चाहिए, इसमें कोई भी गलत काम नहीं होने चाहिए, क्या बनाना है, कैसे बेचना है, क्या इसका रूल है, क्या इसका रेगुलेशन है, सब कुछ उसी तरीके से होना चाहिए। ठीक, यही हमारा होता है रूल एंड रेगुलेशन। लेकिन इसमें कोई अगर इशूज आता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, रेगुलेटरी इशूज। इसका नोट्स आप लोग को बहुत जल्द अपने Telegram group supporting of pharmacy में मिल जाएगा। अगर आप लोग नहीं ज्वाइन है तो वहाँ पर सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy टेलीग्राम में सर्च करके वहाँ से तुरंत आप लोग ज्वाइन हो जाइए, आप लोग को वहाँ पे सभी नोट्स मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों, आज हम लोग यूनिट 4 टोटल कंप्लीट कर लिए हैं Herbal drug technology का। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, अपने सभी दोस्तों के पास शेयर भी कर देना। चलिए, thanks for watching video, like comment share and subscribe this channel.